थोड़ा ना मन की चाल समझते हैं। सब आँखें बंद करें और अपनी सांस पर फोकस करेंगे। जब सांस अंदर लेंगे तो मन ही मन बोलेंगे ओम, और जब बाहर निकालेंगे तो सौ से उल्टी गिनती शुरू करेंगे। ओम जब हम सांस अंदर ले रहे हैं और सौ जब बाहर निकाल रहे हैं। दूसरी सांस में ओम निन्यानवे, ओम अट्ठानवे। किसी को इंग्लिश में कंफर्टेबल हो तो इंग्लिश में करते हैं, ओम हंड्रेड, ओम नाइन्टी नाइन, ओम नाइन्टी एट। थोड़ी देर के लिए फोकस करते हैं, सांस पे फोकस करिए और ओम और रिवर्स काउंटिंग की प्रैक्टिस करिए। मन भटकेगा, पर जैसे ही वापस सचेत होते हैं दोबारा से ओम और काउंटिंग पे फोकस करना शुरू करिए। इस वर्तमान में, इस क्षण में मन में कोई और विचार रह ना जाए।
ओम का अर्थ है चेतना। केवल सचेत रहिए, केवल अवेयरनेस रह जाए, बाकी कुछ भी विचार नहीं चाहिए हमें। सो पे अटेंशन, फोकस करो। हम सब अनुभव कर ही रहे होंगे कि मन भाग रहा है। वो ओम हंड्रेड करता है और विचार आने लग जाता है, आज शाम को क्या बनाना है मुझे, अभी तो डिसाइड ही नहीं करा, सबसे पूछना है कौन क्या खाएगा कौन क्या नहीं खाएगा। और फिर अचानक ध्यान आता है कि मैं तो काउंटिंग कर रही हूँ, ओम पे फोकस करने की कोशिश कर रही हूँ। फिर आप दोबारा कोशिश करते हैं, फिर कोई विचार आता है, अचानक ही कहीं से उठ के आता है कि उसने कल मेरे को ये बात कह दी, उसको कहनी नहीं चाहिए थी, बहुत ही बदतमीजी करी उसने। उस समय तो लग रहा था कि इसको कुछ जवाब दूँ अच्छा सा, अब अगली बार मेरे को मिलेगी तो बताती हूँ उसको। तो फिर याद आता है कि हम तो ओम पे फोकस कर रहे थे, ये कौन सा दूसरा विचार आ गया। फिर आप ओम काउंटिंग शुरू करते हैं और मन एक क्षण भी नहीं रुक रहा, कुछ और उठेगा। ऑफिस जाना है, काम है, उस काम में ये क्लाइंट्स हैं, इनको ये जवाब देना है, वो क्लाइंट्स मेरे को ये बोलने वाले हैं, हमने अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं करी है, अब उसको मैं क्या बहाने लगाऊंगा, क्या बार-बार बोलूँगा, कितने ही ताने सुनाते हैं और मेरे जो बॉसेज हैं वो मेरी बात नहीं सुनते, समझते नहीं हैं।
या घर वाले हैं वो नहीं समझ रहे हैं, कुछ ना कुछ उलझने मन में चली रही हैं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है इस पृथ्वी पे। आज आठ अरब लोग हैं, चाहे वो दुनिया का सबसे रईस आदमी हो या सबसे पावरफुल आदमी हो, प्रेसिडेंट बाइडन हो या नरेंद्र मोदी हो या अंबानी हो या बिल गेट्स हो, कोई भी हो, कोई ऐसा मन नहीं है जहाँ ये उलझने नहीं हैं, जहाँ मन भूत और भविष्य में भाग नहीं रहा है। अगर उनको भी कहूँ ना अभी कि अपनी सांस पे वॉच करो और रिवर्स काउंटिंग करो, तो वो भी, कोई भी बंदा नब्बे से नीचे नहीं जा पाएगा। वो भी बहुत बड़ी बात कह दी मैंने, शायद अट्ठानवे से 98 से नीचे नहीं जा पाएगा, जितना बड़ी बड़ा मर्जी तीस मार खां हो। बाहर की दुनिया एक अलग दुनिया होती है, अंदर की अलग ही है। यहाँ ये बात समझो कि आपके मन में दो तरह के विचार, या ये कहा जाए दो तरह की मनोवृत्तियाँ उठ रही हैं। एक मनोवृत्ति तो आपने जो कॉन्शियसली, जो जानबूझ के आपने उठाने की कोशिश करी कि ओम जब सांस अंदर ले रहे हैं और रिवर्स काउंटिंग जब सांस बाहर निकाल रहे हैं। इसको सरल भाषा में इंग्लिश में बोलेंगे वॉलेंटरी थिंकिंग। जैसे आप अपना हाथ हिला सकते हैं, मैं हाथ हिला रहा हूँ, या आप चलते हैं, आप बात करते हैं, तो वॉलंटरी का अर्थ है कि आपका कुछ कंट्रोल है उस पे। बैठ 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 बेटा बेटा आजा बैठ।
नमस्ते बेटा, बैठो।
हम बात कर रहे थे वॉलंटरी थिंकिंग और इनवॉलंटरी थिंकिंग। एक एक्सरसाइज कर रहे थे ओम विद इनहेलेशन और रिवर्स काउंटिंग विद एक्सहेलेशन। जस्ट अंदर सांस लेंगे तो मन में ओम बोलेंगे, सांस बाहर, जो बड़ी सिंपल सी बात है कि आप रिवर्स काउंटिंग सौ से शुरू करते हो, आहिस्ता आहिस्ता करके नीचे उतरते हो, ओम हंड्रेड, ओम नाइन्टी नाइन। पर उसमें देखा ये जाता है कि आपका मन एक सेकंड के लिए भी टिकता नहीं है। आपने देखा ही होगा कि कभी भी मन को फोकस करने की कोशिश करते हैं तो वो टिकता नहीं है, भागता है। तो दो तरह की मनोवृत्तियाँ, मेंटल फॉर्मेशंस होती हैं। एक को कहते हैं थिंकिंग, विचार करना, और एक को कहते हैं शोर, जो पीछे हर समय शोर चल रहा है। आप ऐसा एक मोमेंट भी नहीं निकलता लाइफ का जब वो आपके पीछे की जो मनोवृत्तियाँ हैं, जो मेंटल फॉर्मेशंस हैं, वो रुकती हों। कुछ ना कुछ ऑफिस के बारे में या घर के फैमिली के बारे में या बच्चों के बारे में, किसी ना किसी के बारे में विचार हमेशा चलते ही रहते हैं। तो अब जो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स हैं उसमें इसको दो नाम लिए हमने, एक विचार और शोर। जो शोर वाला हिस्सा है ना, वो करीब करीब 99% शोर से भरा होता है। विचार एक परसेंट भी नहीं, उतना टाइम एक परसेंट भी नहीं ऐसा होता कि जब हम फोकस कर पाते हैं। आइंस्टाइन ने एक जगह कहा कि हम अगर साइंटिस्ट का माइंड पढ़ें, जो दुनिया के बेस्ट साइंटिस्ट हैं, जिनको नोबेल लॉरिएट्स भी हैं, फिजिसिस्ट हैं, केमिस्ट हैं और अलग-अलग तरह के, उनके मन भी 10% भी ऐसे होते हैं जब वो थिंकिंग में होते हैं, जब वो विचार उनके फोकस्ड होते हैं। अदरवाइज वो भी भाग रहे हैं, उनके भी मन दुनिया भर में इधर उधर भाग रहे हैं। और हमारे केस में तो ये इक्वेशन शायद एक परसेंट भी नहीं होगा। बहुत अच्छा मन हो कोई तो पांच परसेंट होगा। थोड़े से टाइम के लिए हम फोकस होते हैं, उसके बाद मन फिर भटक जाता है। काहे में भी भटके, अभी हम उसके कारण के ऊपर नहीं जा रहे कि मेरी तो मदर इन लॉ और मेरे तो फादर इन लॉ और मेरे तो बच्चे और मेरे तो बॉस और मेरा तो फ्रेंड, उनकी हम कोई कारण के ऊपर नहीं जाते। अब सिर्फ मन की वृत्तियों के ऊपर ही, माई मेंटल फॉर्मेशंस पे ही फोकस कर रहे हैं। तो अब मेडिटेशन का क्या पहला स्टेप क्या होता है कि ध्यान तभी संभव होगा जब ये शोर आपका कम होगा या उड़ जाएगा या खत्म कर पाएंगे। खत्म करने वाली बात तो बहुत एडवांस स्टेजेस में होती है, पर कम से कम कम करने की तो पॉसिबिलिटी हो। जो हम 99, 95 तक नहीं जा पा रहे हैं तो कम से कम ओम 50 तक तो पहुंच पाए।
अच्छी तरह फोकस तो कर पाए उस पर। तो उसके लिए अलग-अलग तरीके बताए गए, जिसमें एक तरीका होता है जिसको राजयोग कह लो, कि आप सांस पे वॉच कर रहे हो या चेस्ट रीजन में कोई लाइट विजुअलाइज कर रहे हो, हेड के रीजन में कोई लाइट विजुअलाइज कर रहे हो, या चक्रास पे विजुअल, उसके अंदर आपकी इंटेलिजेंस का कोई रोल नहीं है, केवल will will power का रोल है, फोकस करने का रोल है, पर कोई उसमें विचार नहीं कर रहे और ना कोई प्रेम का रोल है, भक्ति का रोल है, कुछ नहीं है। वो वाले फंक्शन में इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हैं मन के। हम केवल फोकस करने का, केवल कंसंट्रेशन का जो एक हमारा फंक्शन है मन का, उसी को इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा एक रास्ता होता है, लोग कहते हैं कि भाई कर्म में तल्लीन हो जाओ। बहुत सारे लोग सारे लोग ऐसे कहते भी लेंगे कि मैं तो कर्मयोगी हूं। कर्मयोगी को कहते हैं, कर्म करने को ही कर्मयोगी मान लेते हैं कि मैं तो इतना फोकस हो जाता हूं। जैसे अर्जुन है, अपना कंप्यूटर पे काम कर रहा है, तुम आती हो कि चाय पी लो, अर्जुन सुन ही नहीं रहा। वो इतना फोकस है, इतना फोकस है कि उसको दुनिया उस टाइम भूली हुई है, अपना सॉफ्टवेयर बनाने में ही लगा हुआ है। तो उसको कर्मयोग कह देते हैं। पर वो एक समझ लो कि एक फोकस करने का एक और जरिया था, जिसमें आपने जो शोर वाली वृत्तियां थी मन की, उनको हटा दिया और विचार वाली वृत्तियों में पूरी तरह खो गए तुम। तो सविचार फोकस करना, ये एक बात हो जाती है। एक तो हो सकता, एक तो था जी पहले वाला जिसमें हम लाइट पे फोकस कर रहे हैं, ब्रीदिंग पे कर रहे हैं, तो उसमें विचार नाम की भी कोई खास चीज नहीं थी। अब हमने कहा कि चलो जी हम काम पे फोकस करते हैं। अब काम में आपकी थिंकिंग इन्वॉल्व है। कोई मान लो योगा कर रहा है तो योगिक पॉस्चर्स के अंदर ही वो फोकस करने की कोशिश कर रहा है। हम्म, कोई चल रहा है तो वो केवल फोकस कर रहा है कि चलने के ऊपर ही, तो वो हर स्टेप के साथ कोई ना कोई चीज सोच सकता है, मन को वहां पे केंद्रित कर सकता है। पर इससे भी शोर खत्म नहीं होता। हमने रिट्रीट में दो कॉन्सेप्ट पढ़े थे जब करी थी, थिंकिंग एंड थॉटिंग। तो थिंकिंग एक, एक एस्पेक्ट है और थॉटिंग या शोर जो पीछे चल रहा है वो दूसरा एस्पेक्ट है। अब तीसरा जो मार्ग बताया जाता है वो है ज्ञान मार्ग, जिसमें आप मन के जो शोर के कारण हैं, जिनको आपकी इच्छाएं, अपेक्षाएं, धारणाएं, मान्यताएं, कंडीशनिंग्स बोलते हैं उनको, जो मन को एक तरह से प्रोग्राम किया है सोसाइटी ने। ये सोसाइटी ने कह दिया कि, बहुत एक एक्सट्रीम एग्जांपल लेके चलते हैं कि डिवोर्स बहुत खराब बात है। अब मन, मन ने वो मान लिया कि डिवोर्स, ये अपने में एक, एक विचार था, एक आइडिया था जो आपके मन में घर करके बैठा हुआ है। आपको मालूम भी नहीं है कि आप इसको बैठे हैं जब तक जिंदगी में ऐसा कुछ ना हो जाए जो उसके अगेंस्ट हो।
ठीक है, पीछे एक रिट्रीट में एक कपल आए जो तीस साल की मैरिज के बाद अब डिवोर्स के कगार पे खड़े हैं और हस्बैंड तैयार है और वाइफ तैयार है भी और नहीं भी है। वो छोड़ना भी नहीं चाहती और रखना भी नहीं चाहती, ना वो क्या कहते हैं, ना ना निगलते बनता है ना उगलते बनता है, वो फंसा पड़ा है। तो बहुत रो रही है। अब वो क्यों दुख आता है किसी भी ऐसी परिस्थिति में कि तुम्हारा एक मान्यता है और जब रियलिटी उसके अगेंस्ट में जाती है, आपने कि डिवोर्स बहुत खराब चीज है, रियलिटी है कि डिवोर्स होने वाला है, तो दोनों चीजों में टकराव हुआ। तो जब टकराव होता है रियलिटी पे और तुम्हारे विचारों में, तो तुम दुखी होते हो या क्रोधित होते हो, इरिटेशन आती है। और एग्जाम्पल लेते हैं कि लोगों को अपना काम सारा बड़ा परफेक्टली करना चाहिए। अब आपके इर्द गिर्द के लोग हैं, उसमें कोई अच्छी तरह करते हैं, कोई बड़ा बेहुदे ढंग से, बेढंगे तरीके से करते हैं, उनमें कोई परफेक्शन, कोई मेटिकुलसनेस कुछ होती ही नहीं है। तो आपको क्रोध क्यों आ रहा है? भाई वो कोई काम कर रहा है, उससे आपका क्या लेना देना, पर आपकी जो बिलीफ सिस्टम है उसके अगेंस्ट में जा रहा है वो। आपकी बिलीफ कहती है कि ये गलत कर रहा है, कि इसको मैंने कहा था कि बर्तनों को यहाँ रखना चाहिए, और काम वाली आई, उसने बर्तन धोए और जहाँ कहा था वहाँ रखे नहीं, या बर्तनों के अंदर थोड़ा सा कहीं खाना लगा रह गया या कहीं साबुन लगा रह गया, और हमारा सिस्टम कह रहा है कि नहीं भाई ये तो होना ही चाहिए, बहुत ही गलत है, अगली बार वो आएगी हम उस पर चिल्लाएँगे, तो क्या काम करती है। तो हो कहाँ, सब कुछ कहाँ हो रहा है, काम वाली के मन में नहीं हो रहा है, मेरे मन में हो रहा है। मेरे मन में वो जो विचार हैं और वो जो रियलिटी है उनके साथ जो टकराव है उसके कारण मैं परेशान होता हूं। हम सब के सब इसी कारण से परेशान हैं। जो भी मन के अंदर स्ट्रेस आ रहा है, एंग्जाइटी आ रही है, दुख आ रहा है, क्रोध आ रहा है, इसी कारण से आता है कि हमारी मान्यताएँ या हमारी conditionings are not in alignment with the reality. और ऐसा किसी की जिंदगी में नहीं होता होता कि जो आप बिलीव करते हो, जो आप सोचते हो वो हो जाए। उसके अगेंस्ट में सिचुएशंस आएँगी ही आएँगी, कोई नहीं रोक सकता है। ये पूरी सृष्टि बनी ही इसलिए इस तरह से है कि आपको ये चीजों में फेस करवाया जाएगा, उसमें सुखी दुखी होकर मर जाओगे एक दिन। लोग आमतौर पे सीखते नहीं हैं, लोग सुखी दुखी होते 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 शरीर छोड़ देते हैं, फिर नया शरीर में शरीर मिलता है, उसमें सुखी दुखी। तो ज्ञान योग में वापस आते हैं, क्या करते हैं कि आप मन के शोर की जड़ों तक पहुँचने की कोशिश करते हैं कि क्यों उठ रही हैं ये बातें मेरे मन में। किसी ने, एक लड़की आई कोर्स करती है तो कहती है कि मेरे बॉयफ्रेंड को सारी चीजें बहुत ही माइंडफुली करनी चाहिए। अब बॉयफ्रेंड है, वो बेहुदे ढंग से करता है अपना, जैसे भी उसका सोचने का तरीका है, कुछ यहाँ रख देगा, कुछ वहाँ रख देगा, चाबी कहीं रख दी, गाड़ी घर आया तो एक बार यहाँ रख दी, सुबह उस पर चिल्ला रहा है कि तूने चाबी क्यों नहीं ढूंढी, या कुछ भी तरीके तरीके से नहीं करता। अब वो उसको छोड़ने को तैयार है कि मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती इसको। अब क्यों भाई बर्दाश्त नहीं? कोई भी आप आदमी मान लो उसने चाबी एक जगह पे रखी, अपने आप में ये एक न्यूट्रल सिचुएशन है, ना अच्छी है ना बुरी है, वो ऐसा कर रहा है, पर आपकी जो जो बिलीफ सिस्टम है उसके अंदर वो मेल नहीं खा रहा, उसके अंदर उसके अंदर वो, वो जो उसका कार्य है वो आपकी मान्यता के अगेंस्ट जा रहा है। मैं छोड़ दूँगी और मैं इसके साथ रह नहीं सकती। कोई अपने हस्बैंड से उम्मीद कर रही है कि वो रोज मेडिटेट करे। अब हस्बैंड को क्या लेना देना मेडिटेशन से? उसमें जैसे हम सत्व रजस तमस की बात कर रहे थे, तो उसमें सत्व वाला उसके अंदर वो बहुत ही कम है, जो परसेंटेज है उसमें रजस और तमस की बहुत परसेंटेज है। वो चाहता है मैं बेसबॉल खेलूं, मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर में जाऊं, मस्ती करूं, फैमिली के लिए भी करूं, उनको घुमाने लेके जाऊं, पर बैठ के ध्यान करना ये उसके बस की बात नहीं है। अब वो भी कि मैं इसको छोड़ दूँगी, या मेरा हस्बैंड है और मैं मेडिटेशन टीचर हूँ, ये ध्यान भी नहीं कर सकता, मेरी कितनी बदनामी होती है कि ये हर समय घूमता रहता है, मस्ती करता रहता है, इतने फ्रेंड्स हैं इसके। तो बात हस्बैंड की थी ही नहीं, क्योंकि हमारी जिसे कहते हैं बाह्य वृत्ति, हमारी जो मन है वो पूरी तरह बाहर को ही सच मान रहा है, अंदर देख ही नहीं रहा कि मेरे अंदर क्या चल रहा है, कि मैं कहां कहां अटकाव लेके बैठी हुई हूं। तो जब उसने समझा इस बात को कि मेरे में एक बिलीफ है कि मेडिटेशन करना मेडिटेशन न करने से बेहतर है, स्पिरिचुअल होना स्पिरिचुअल न होने से, वर्ल्डली होने से बेहतर है, ये लाइफ जीनी चाहिए, वो लाइफ बेकार की है, तो उसको फिर मैं अनकॉन्शियसली अप्लाई करती हूं कि मैंने ये चीज ठीक मानती हूं, मैं उसको हस्बैंड पे अप्लाई करी, मैंने बच्चों पे अप्लाई करी, अब मैं बच्चों पे भी चिल्लाती नजर आती हूँ, मैं अपने हस्बैंड पे भी चिल्लाती नजर आती हूँ, या वैसे वर्षा कुछ भी हो सकता है। हस्बैंड के अपना बिलीफ सिस्टम है कि खूब मस्ती करनी चाहिए, रोज शाम को घूमना घूमने जाना चाहिए, हर सैटरडे को रेस्टोरेंट जाना चाहिए। वाइफ है वो कहती है नहीं मेरे को तो ये नहीं अच्छा लगता, तो वहां पर टकराव होता है। टकराव सारा का सारा जो खड़ा हो रहा है वो आपकी मान्यताओं धारणाओं में, बिलीफ सिस्टम में हो रहा है। तो ज्ञान योग में पहले आप अपने बिलीफ सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं, जानो तो सही ना अंदर आपके सबकॉन्शियस में क्या घुसा हुआ है, किस कारण से आपका मन चंचल है।
और फिर आप उन जड़ों से जब तक पीछे नहीं हटते हो, जो उन कॉजेज जो आपके रेस्टलेसनेस से, रेस्टलेसनेस के हैं, उनसे नहीं आप जब तक पीछे हटते हो, तब तक मन शांत नहीं हो सकता। जिसका मतलब आप सही ज्ञान नहीं प्राप्त करते हो, सही नॉलेज अपने बारे में जब तक नहीं जान लेते हो, तब तक मन चंचल ही रहेगा। जितनी मर्जी तुम ब्रीदिंग मेडिटेशन कर लो या वॉकिंग मेडिटेशन कर लो, किसी से कुछ नहीं होता, क्योंकि आपका पर्सपेक्टिव ही गलत है, आपका नजरिया सोचने का है वो ही ऐसा है कि जो आपको परेशान करता ही रहता है। और चौथा पाथ होता है, उसको कहते हैं भक्ति योग, कि आप परमात्मा को अनन्य प्यार करना चाहते हो, अथाह प्यार करना चाहते हो और उनको पूरी तरह समर्पित होना चाहते हो, और वो परमात्मा के लिए प्यार और संबंध इतना गाढ़ा करना चाहते हो कि संसार के लिए संबंध, प्यार वगैरह वो पतले होते जाएं, वो डाइल्यूट होते जाएं। ये भक्ति योग का बेसिक फिलॉसफी है। उसमें फिर अलग-अलग तरह की उस टूल्स आ जाते हैं कि श्रवण, मनन, निधिध्यासन या, या कीर्तन करना या नाम जप करना या भगवान को अपने हृदय में बिठा के उनको विजुअलाइज करना। सारा हो इसलिए रहा था कि आप शोर को, पीछे की जो नॉइज है उसको आप शांत करने के तरीके ढूंढ रहे हो। तो जो पहले दो है ना, कर्म योग और राजयोग, ये अपने में पूरे तरीके नहीं हैं, उनसे किसी का मन शांत नहीं होता। ज्ञान और भक्ति के मिश्रण से ही होगा। सही नॉलेज होनी चाहिए और फिर जो सही नॉलेज पे आप आए उस नॉलेज से प्यार होना चाहिए। वो आप उसको आप एक, एक आइडियल की तरह देख लो, आइडल की तरह देख लो, उस नॉलेज के जो, जो परम अवस्था है, सुप्रीम स्टेट है उस नॉलेज की। कोई कृष्ण जैसा बनना चाहता है, कोई राम जैसा बनना, कोई बुद्ध जैसा, कोई, तो उनमें वो चाहते हैं कि ये हमारी इंस्पिरेशन है, हमारे बीच में जो गैप है उनको हम कवर करें। एक संबंध बनाते हैं, फिर प्रार्थना करते हैं, जो भी अपना एक प्रोसेस है। तो ये सारा ये मेडिटेशन की एक तरह से भूमिका है कि आप पूरा काम ही इसलिए कर रहे हो कि बैकग्राउंड की नॉइज को बेटा खत्म करना है, जो मन भाग रहा है हर तरह, उसको फोकस करना सीखना है। और जब आप ये समझ जाते हो अपनी जो धारणाएं वगैरह, कंडीशनिंग जिसको बोलते हैं, when you are able to detach from those conditionings, your mind automatically becomes very peaceful and happy. Otherwise it will, जब भी आप अपनी गलत धारणाओं, मान्यताओं से पीछे हटोगे तो स्वतः ही, अनायास ही मन शांत होगा और आपको बड़ी खुशी की अनुभूति होगी। फिर उसको मेंटेन करना होता है। एक बार हो गई पर वो अपने में काफी नहीं है, वो फिर मन वापस उठ के आएगा, फिर मन वापस उठ के आएगा। तो तुमको फिर प्रैक्टिस करना, उसका अभ्यास करना होता है। श्री कृष्ण ने कहा गीता ने, गीता में कि दोस्त अर्जुन ने कहा कि जो आप सिखा रहे हो बड़ा मुश्किल है भाई, मेरे बस की बात नहीं है। तो श्री कृष्ण ने कहा मैंने कब कहा था आसान है, पर बस की बात तभी होगी जब तेरी नॉलेज क्लियर होगी, ज्ञान होगा और अनासक्ति होगी और उसका अभ्यास होगा। अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। श्री कृष्ण कहते हैं कि असंशयम महाबाहो, इसमें कोई शंका नहीं है हे महाबाहो बाहो कि मन को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है, पर right understanding, detachment and the practice of right understanding and detachment, इनसे बड़े आराम से हो जाएगा। हम अब दोबारा से एक ध्यान करते हैं। हम्म, इस बार थोड़ा सा भक्ति का पुट लेके करेंगे। पिछली बार तो हमने एक, एक बड़ा ऑर्डिनरी सा ध्यान किया कि ओम रिवर्स काउंटिंग। इस बार हम क्या करेंगे कि मन ही मन जो भी हमारे इष्ट देवता हैं, किसी के राम होंगे, किसी के कृष्ण होंगे या किसी के डिवाइन मदर होंगी, महादेव होंगे किसी के, तो उनको विजुअलाइज करो अपने चेस्ट रीजन में और उनको एक बहुत ही प्रकाशमय रूप देखो उनका, और मन में ये सेंटेंस रिपीट करो, हे प्रभु आप ही मेरे सर्वस्व हैं, मैं आपको समर्पित हूं। आंखें बंद करो, अपने चेस्ट रीजन में अपने इष्ट को विजुअलाइज करो, उनको बैठा देखो और वो पूरे शाइनिंग एक लाइट से बने हुए हैं, एक ब्लिसफुल लाइट, लवफुल लाइट, प्रेम से बने हुए हैं वो, और उनके साथ आप बात कर रहे हो और जिस भाषा में आप सोचते हो उसी भाषा में आप उनको बोल रहे हो, हे प्रभु आप ही मेरे सर्वस्व हैं, मैं आपको पूर्णतया समर्पित हूं। हे प्रभु आप ही मेरे सर्वस्व हैं, मैं आपको पूर्णतया सौ परसेंट समर्पित हूं। हे प्रभु आप ही मेरे सर्वस्व हैं।
आप सत्य हैं, बाकी सब तो मनोवृत्तियाँ हैं। आप सच्चिदानंद यानी आनंद रूप हैं, चिन्मय रूप हैं, अवेयरनेस से बने हैं आप। मेरे सर्वस्व हैं आप। मैं आपको पूर्णतया समर्पित हूँ। जो भी कर्म होते हैं इस शरीर से, उन कर्मों को, उन कर्मों के फलों को, अपने पूरे जीवन को मैं आपके चरणों में समर्पित करता हूँ, समर्पित करती हूँ। आप मुझ पे कृपा करें कि मेरे मन से ये जो भी गुंजल हैं, एंटैंगलमेंट्स हैं, जो हर समय धुआँ सा बना रहता है, शोर सा चलता रहता है, ये पूरी तरह शांत हो जाए। और केवल प्रेम रह जाए। मैं सब में आपको ही देखूँ और उसी भाव से मैं सबकी सेवा करूँ, वापस कुछ भी न मांगते हुए, कुछ भी मेरी अपेक्षा न रहे, केवल आनंद सिंधु और प्रेम सिंधु जैसे आप हैं, उन्हीं का, आपका ही मैं अंश बन के जीऊं।
ये शरीर सेवा करने के काम आ जाए और मन बुद्धि आप में लग जाए और एक कंटिन्यूअसली, एक कंटिन्यूटी, तैल धारावत कंटिन्यूटी बने मेरी आपके प्रति सोच में, प्रेम में। और जो भी मेरे मन में गलत धारणाएँ हैं, जो रियलिटी से मेल नहीं खाती, मैं उनके प्रति बहुत आग्रह न करूँ। जो भी रियलिटी है मेरे जीवन की, उसी में मैं अपना कल्याण देखूँ, अपना एवोल्यूशन देखूँ। हर परिस्थिति जो आप देते हैं वो इसीलिए देते हैं कि मैं खुद को समझ पाऊँ और इस मन की कंडीशनिंग्स को छोड़ पाऊँ। पर मैं सुखी दुखी होने में अनुकूल परिस्थिति आई तो बड़ा एक्साइटेड हो जाता हूँ मैं, प्रतिकूल आई तो बड़ा दुखी हो जाता हूँ। बस इसी में अपना समय व्यर्थ नष्ट कर रहा हूँ। अब उससे हटकर मैं हर परिस्थिति, खासकर जो मुश्किल परिस्थितियाँ हैं, उनको मैं यूटिलाइज कर पाऊँ, इस्तेमाल कर पाऊँ अपने आप को स्पिरिचुअली ग्रो कराने में, अपने स्पिरिचुअल एवोल्यूशन के लिए, अपने आप को समझने के लिए। और मैं जानता हूँ कि इसका बाय प्रोडक्ट जो है वो एक आनंदपूर्ण जीवन है, इसमें समता, शांति, आनंद भरपूर मात्रा में रखे हुए हैं। मैं वही जीवन जीना चाहती हूँ, चाहता हूँ। हम इमेजिन करते हैं कि हम अपने प्रभु के चरणों में सिर रख के साष्टांग करके हम लेटे हुए हैं और वो अपने हाथों से हमें खड़ा करते हैं और गले लगाते हैं।
और प्रभु कहते हैं कि मैं भी तुझे ऐसे ही प्यार करता हूँ। भगवान क्या कहते हैं? भरत से, भरत भाई कपि से उऋण हम नाही। भक्त से उऋण मैं कभी नहीं होता हूँ, तो मेरे को अनन्य भाव से भजता है, मैं उसका ऋणी हो जाता हूँ। भगवान कहते हैं ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। जो मेरे को जैसे भजता है मैं उसको वैसे ही मैं भी भजता हूँ। तुम उनके साथ पुत्र का संबंध रखोगे तो वो माता या पिता वो संबंध खुद ही मान लेंगे कि हाँ मंजूर है। मित्र का रखोगे वो खुद ही कहेंगे तू मेरा परम मित्र है। अर्जुन का रथ चलाते हैं तो खुद तीर खाते हैं। भीष्म पितामह अर्जुन को ही तीर नहीं मार रहे हैं, वो श्री कृष्ण को भी तीर मारते हैं। वो अपने भक्त के लिए कुछ भी करते हैं, गोपियों के लिए नाचते हैं, यशोदा मैया के लिए वो एक तरह का उनका व्यवहार है, द्रौपदी के लिए एक तरह का व्यवहार है, कुंती के लिए ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। तो आपने जो हमें समझाया कि मन में जो पीछे का शोर है ये आपके प्रेम और समर्पण से ये चला जाएगा, तो हमें प्रेम और समर्पण की सुप्रीम अवस्था तक, पराकाष्ठा तक पहुंचा दो। जिस अवस्था पे चैतन्य महाप्रभु खड़े हैं, गोपियां राधा जी खड़ी हैं, श्री रामकृष्ण खड़े हैं, उसी अवस्था पे हमें पहुंचा दो। ये जीवन बहुत ही गौण चीजों में लगा हुआ था, अनइम्पॉर्टेंट। कभी बहुत पैसे का सोचता है, कभी स्टेटस का सोचता है, कभी गाड़ी का सोचता है, ये हो जाए वो हो जाए। और इस सारे सोच में वो अपने बारे में सोचना भूल जाता है। मैं अपने बारे में कि मेरा परम हित कहाँ है, कैसे होगा, जो मेरे लिए सुप्रीम बेनिफिशियल जो चीज है वो क्या है, उसके बारे में नॉलेज ही नहीं है, ज्ञान ही नहीं है, समझ ही नहीं है। वो आपकी कृपा से अब आ रही है।
अब उसको, अब आप ही कृपा करो कि ये ज्ञान और ये जो प्रेम है मेरा आपके प्रति, ये टिके। अब ये मन भटके नहीं। उनके चरण छोड़ने ही नहीं है। आप विजुअलाइज करो, जैसे राम जी जब हनुमान जी को गले लगाते होंगे तो हनुमान जी की क्या फीलिंग रहती होगी? राम जी जब उद्धव जी को गले लगाते होंगे, कृष्ण जब उद्धव को गले लगाते होंगे या राम जी भरत को गले लगाते होंगे, मतलब उनके लिए ये जो जीवन का जो परम सुख है ना, वो उस लेवल पे पहुँच जाते हैं। वापस आते हैं मन के ऊपर कि मन को फोकस करना, सही ज्ञान लाओ और भक्ति लाओ। एक ज्ञानी भक्त बनकर आसान हो जाएगा। अगर हो सके तो गीता के कुछ श्लोक याद करो जिसमें ज्ञानी भक्त को समझाया गया है, उसके क्या लक्षण होते हैं, ये सब बताया गया है। इसको मैं एक पचास श्लोक का एक ऑडियो है, वो मैं ग्रुप पे डाल दूँगा। तो उनको श्लोकों को रोज रिवाइज करो और उनके अर्थ के ऊपर मनन करो कि कह क्या रहे हैं। कोई ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं कि लड़ाई हो रही है, चलो दो दोस्तों के बीच में संवाद चल रहा है। ये, ये छोटी बात नहीं है इतनी। ये जीवन के जो एक सुप्रीम स्टेट है, इस लाइफ को कैसे जिया जा सकता है, उसकी बात हो रही है। तो उसके कुछ श्लोक उसका ऑडियो में डाल दूँगा और उनको अगर हो सके तो याद करो और रोज रिवाइज करो। मन की भटकन को, मन के शोर को हटाने के लिए हर तरीका इस्तेमाल करना है। और आहिस्ता आहिस्ता देखोगे, ठीक तरह से करोगे तो ये बिल्कुल आपके अनुसार चलने लगेगा। प्रभु की कृपा रही तो बिल्कुल आपके अनुसार चलेगा। इसकी लगाम खींच के रखनी है।
यही मन ही है जो सारा दुख दे रहा है, ये मन ही से सारा सुख आएगा। जो बहिर्वृत्ति कही जाती है ना, जो बाह्य वृत्ति है, माइंड एक्सटर्नलाइज्ड, उसका अर्थ है कि आपको बाहर का संसार बड़ा सत्य लिख दिख रहा है, उसकी वजह से मैं परेशान या उसकी वजह से मैं मेरे को खुशी मिल रही है, उसकी वजह से होता कुछ नहीं है। ये विचार रखा हुआ है मैंने मन में कि उसकी वजह से, उसकी वजह से सुख या दुख, उसकी वजह से सुख या दुख, ये विचार के कारण मैं सुखी दुखी हो रहा हूं। पर लग रहा है कि बाहर से कुछ आ रहा है, बाहर से कुछ आता जाता नहीं है। आपके विचारों के साथ ही आपके एक्शंस बनते हैं, आपके रिएक्शंस बनते हैं। उन विचारों को ठीक करना है। कोई क्वेश्चन हो तो पूछो। तो मोहित, सत्व रजस तमस में क्या वो आया था? सत्व रजस तमस जब हम बात करी पिछली बार, तो तुम्हारे मन ने क्या कहा उसके बारे में, क्या समझे थे?
जी मैं अपने आप ही को समझ रहा हूँ।
हाँ बेटा,
और आपकी बातचीत से और जो आपने समझाया था तो मुझे लगा कि मैं सत्य की तरफ बढ़ रहा हूँ।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हाँ हम्म
जो लगा काफ़ी चीज़ें इम्प्रूवमेंट करी है काफ़ी टाइम जो तमस था रजस था उस पोर्शन से आपने आगे आया हूँ।
हम्म कम हो रहा है। हाँ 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 हाँ,
नई जर्नी के लिए आगे।
बहुत सुंदर बेटा, बहुत ही सुंदर। हाँ हाँ हाँ, और भगवान की कृपा से बहुत शार्प, अच्छा सूक्ष्म मन है तुम्हारा, तो तुम आराम से ग्रैस्प कर पाओगे। सारे लोग नहीं कर पाते हैं। हम्म
अभी भी आपने जो काउंटिंग वाला किया था
हम्म
मुझे सिर्फ ओम और काउंटिंग नजर आ रही थी।
वाह वाह वाह। हम्म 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 हम्म,
ये था कि एक टास्क है उसको कर लेना है बिल्कुल करना है।
उसको दिल से करना है। हाँ हम्म हम्म
उसमें ही हाँ पहले काफ़ी टाइम पहले एक दो साल पहले होता तो शायद निन्यानवे में ही डाउन हो जाता।
हम्म ज्यादातर लोग हाँ 99 पे उड़ जाते हैं।
नाइन्टी नाइन में डाउन हो जाता पक्का होता।
हम्म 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 हम्म, ठीक ठीक ठीक। बस अब इसको ना डायरेक्शन देनी है इसको। हम्म, हम्म।
इसको।
अर्जुन कैसा रहा पिछला एक साल? तुम बताओ इसका कैसा रहा पिछला एक साल?
क्योंकि वो विचार जैसे आप कहते हैं चलते रहते हैं बहुत ज़्यादा।
आते हैं। हाँ
कुछ ना कुछ दिमाग में चलता रहता है। कोशिश करते हैं कि मेडिटेशन करें थोड़ा थोड़ा मतलब ज्ञान है अर्जुन के पास मुझे भी बहुत कुछ सिखाया है वहाँ के लोगों ने लेकिन वो करने वाले के दिमाग शांत नहीं रहता।
नाइस नाइस हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
वही ठीक करना है।
हाँ बेटा हाँ, क्योंकि कितना मुश्किल है ये तो समझ आती है ना कि डिस्पाइट राइट इंटेंशंस अगर रोज़ की प्रैक्टिस नहीं होएगी तो मन भटकता ही, भूल ही जाता है, भूल ही जाता है। बार बार तुम याद कराते हो बार बार श्री रामकृष्ण का एक एग्जाम्पल है कि बंगाल में आपने कभी गए होगे तो वहाँ पुकुर होते हैं, तालाब होते हैं, हर गाँव में तालाब है। वो तालाब के इर्द गिर्द ही, आजकल तो चलो मॉडर्न टाइम्स आ गए हैं, थोड़ा फर्क आ रहा है, पर पहले के टाइम में, उनके टाइम में उस तालाब के इर्द गिर्द उनकी ज़िंदगी थी। उसी में वो नहाएँगे, उसी का पानी पिएँगे, उसी में से मछलियाँ पकड़ेंगे, उसी में सब कुछ उसी में होता था। तो वो तालाब के ऊपर काई आ जाती है। तो श्री रामकृष्ण कहते थे किसी ने पानी पीना है तो वो काई हटाता है, पानी पीता है और काई फिर वापस नाचती हुई वापस आ जाती है। तो मन का भी वैसा ही है कि बहुत बहुत रोज रेगुलरली तुमको काई हटानी पड़ेगी, तब जाके वो टिकेगा कि काई हट गई पूरी तरह से। नहीं तो जैसे ही तुम छोड़ोगे ना, वो फिर से भटकने लगता है बेटा। तो वही कमी होती है। मैं हमेशा रिट्रीट में यही कहता हूँ कि वापस जाके अगर रेगुलरली प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर भूलने की पॉसिबिलिटी रहती है। हम्म। इसीलिए फिर हमने डिसाइड किया कि हफ्ते में दो क्लासेस तो रखें कम से कम, ताकि वापस वापस याद कराएँ, अपने आप को लाइन पे लेके आएँ। हम्म। तो अगर हो सके तो टाइम निकले तो तुम वेडनेसडे और संडे को ज़रूर आया करो। तुम भी आया करो बेटा उसमें ना। हम्म। भैया कैसे हो तुम? आनंद मंगल?
सेरोटोनिन बढ़ा हुआ है।
सेरोटोनिन हाँ बहुत बढ़िया।
निकल रहा है बाहर बाहर
आपका तो सेरोटोनिन निकालना बड़ा आसान है हमारे लिए।
रिलाइज कर दो और सेरोटोनिन बाहर।
कई बार ना हम ये बच्चों से पूछते होते हैं। एक बार मैंने अपने ब्रदर इन लॉ अमेरिका में रहते हैं, तो वो फैमिली सारी बैठी थी, हस्बैंड वाइफ और दो बच्चे उनके। तो उनसे पूछा एक एक से, उनको पहले सम, समझाया कि सेरोटोनिन बढ़ने का क्या मतलब होता है, कि बहुत खुशी, बहुत मज़ा मिलेगा हमारे को। तो सबसे छोटा जो था उनका बेटा, वो होगा तीन चार साल का, कि तेरा सेरोटोनिन कैसे बढ़ेगा? कहता मेरे को टॉय शॉप में ले चलो, <laughs> अभी बढ़ जाएगा।
बेटी कहती है कि ये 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 बुक्स लेके तो मेरे को तो बढ़ जाएगा। वाइफ कहती है कि आ, वो एप्पल में काम करता है और सीनियर पोजीशन पे है। तो मेरा हस्बैंड अगर सीईओ बन जाए कहीं तो बस मज़ा आ जाएगा तो सेरोटोनिन बढ़ जाएगा। और वो खुद कहता है कि मेरी फैमिली खुश रहे बस मेरा तो इसी से इन्हीं को खुश देख के मैं से मेरा सेरोटोनिन बढ़ तो हर एक बंदा कुछ ना कुछ चीज़ से अटकाव लगा के रखा होता है ये हो जाए तो बेहतर होगा तो बेहतर होगा। इस मोमेंट में बेहतर है सबसे बेस्ट है ये सोच ही नहीं पाते हैं हम। ये जर्नी कई बार सुनने में आता है ना हर पिक्चर में ये बातें कही कि journey itself is so important उसी को बढ़िया तरीके से जी लें। रोज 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 हम क्यों नहीं खुश रह सकते हैं? अननेसेसरी दूसरों से हम एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, परेशान होते रहते हैं। यार छोड़ दो ना एक्सपेक्टेशंस कभी बॉस से अटक जाती हैं, कभी वाइफ से, कभी हस्बैंड से, कभी बच्चों से। छोड़ना ही तो है। और आप कैसे छोड़ें?
सर कैसे छोड़े? हाँ जी।
अपने मन को समझाना ही रास्ता है। कि अपने मन को ही तो समझाओगे ना कि मैं एक्सपेक्टेशन रख रही हूँ तो क्या मैं सुखी हो रही हूँ? दुखी तो हो रही हूँ ना। तो अब उसको पूछोगे अगर मैं एक सेकंड के लिए एक्सपेक्टेशन छोड़ देती हूँ इसकी तो कैसा महसूस होगा मेरे को? बड़ी शांति है भाई, जिए जैसा जीना है। समझाने ही से ही होगा ना।
सर आप अभी ये बोल रहे थे कि जैसे बाइक की चाबी हस्बैंड ने इधर डाल दी और उधर डाल दी तो ये हमको उनके जैसा हो जाना चाहिए या
नहीं, ये समझना चाहिए यहाँ पे, तुमको, तुम थोड़ा कि तुम भी वैसे फेंकने लग जाओगी।
फिर क्या करना चाहिए?
फिर कि वो तुम उसको बदल नहीं सकती, इस बात को तुमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तुमने बदल, कितने साल हो गए कोशिश करी बदल, बदलने की कोशिश?
बाईस साल हो गए।
बाईस साल में बदले क्या वो? नहीं बदले। और वो तुमको ही मूर्ख समझते हैं, तुम्हारे पे ही वापस चिल्लाते हैं। अगर तुम जैसे ही तुम किसी को शीशा दिखाओगी ना, वो नाराज हो जाएगा। जैसे ही तुम बताओगे कि ये तू गलती कर रहा है, इस यहाँ पर तेरे को ठीक होना चाहिए, तो वो सुधारेगा नहीं अपने आप को, वो तुम पे वापस नाराज होगा। जो रात में टीवी में जो वो चलते हैं ना प्रोग्राम, वो आपस में लड़ रहे हैं जो ये पॉलिटिकल पार्टी, कोई किसी की नहीं सुन रहा होता। तुम कहोगे कि तुमने ये गलती करी, वो कहेगा तूने भी तो करी थी। अंदर रुक के अपने अंदर झांकना किसी को नहीं आता है, तो पर तुमको सीखना है। तो उनको बदलने की चेष्टा ही छोड़ देते हैं हम। एक बार बता दिया, अगर कोई कोई वापस मुँह फाड़ के कह रहा है कि मुझे मत बताओ, तो वहाँ तुम्हारी ज़िम्मेदारी खत्म हो गई। तुम्हारी भी जिंदगी आसान हो जाएगी, उसकी भी आसान हो जाएगी।
और इस संसार में ना हम संसार को सुधारने के लिए नहीं आए हैं, और उस संसार में हमारा परिवार भी आता है। जो कह रहा है आपको कि मैं ठीक हूं, जो अभी मैं जिस हस्बैंड वाइफ की बात कर रहा था, तो वो हस्बैंड कहता है मैंने अपनी वाइफ को हाथ जोड़ के बोला कि चल तू मेरे में हजार गलती देखती है, ठीक है, मैं मान लिया कि मेरे में हजार गलती है, निन्यानवे परसेंट गलती मेरी है, पर एक परसेंट तेरी कभी रही होगी। तो वो कहती है मैं जिंदगी में एक परसेंट गलती नहीं करी है, मैंने अपनी गलती कोई मानने को तैयार नहीं होता। ठीक है भाई, ऐसे भगवान ने सृष्टि ऐसी बनाई है। बाकी पूर्णिमा बताएगी कि सोनी डांटेगी तो क्या करेगी फिर ये। <laughs> तो तुम छोड़ सकती हो अंजू, एक हफ्ते के लिए कुछ नहीं कहना उसे, कोई बस एक हफ्ते, एक हफ्ते से स्टार्ट करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता टाइम बढ़ाएंगे। अगले इतवार तक कोई टोकना नहीं है। एक हमारे यहाँ पंडित जी आते हैं, आ, वो गायत्री परिवार के पंडित जी हैं, तो हमारे से एक मित्रता सी हो गई, बड़ा प्यारा बंदा है वो। तो हर बार आता है अपनी वाइफ की गलतियां बता रहा है, अपनी वाइफ की गलतियां बता रहा है, वो ये कहती है और वो ये करती है। तो एक दिन उसने अपने गायत्री उसमें हमको बुलाया हुआ था, कोई पूजा वगैरह उसने रखी थी कि आप लोग आ जाओ, हम भी चले गए। तो वहां मैंने देखा कि वो हर बात पे वाइफ को टोक रहा है, जो भी छोटी सी बात, तू ये नहीं करती, तू वो नहीं करती। मैंने कहा पंडित जी तुम उसकी तो गलतियां बताते हो, तुम अपना टोकना भी तो बंद करो। वो कहते टोकना भी बंद करना होता है क्या? <laughs>
ये तो नहीं पता।
ये तो नहीं पता था कि मैं गुस्से तो नहीं होता, मैं तो टोक ही तो रहा हूं। हाँ, टोकना भी बंद करना है।
क्या तो बता दो।
<laughs> नहीं तो आहिस्ता आहिस्ता ना मन में ऐसी मतलब अदृश्य दरारें पड़ जाती हैं जो कभी भरती नहीं है।